नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे एक पंक्ती का भाव विस्तार भाव विस्तार या फिर भाव पल्लवन ये मर्दे प्रदेश की बोड़ परिक्षाओं में आता है और आने ही वाला होगा सायद इश्वार तो हम देखते हैं पंक्ती हमारा पार दूर के तो हम देखते हैं भाव विस्तार इस कहावत का अर्थ है कि यदि धोल पास में बजे तो उसका शोर बड़ा ही कान फोडू होता है किन्तु यही धोल की ध्वनी जब दूर से आती है तव हमारे कानों में रज घोलती है दूर से आती धोल की थाप सुनकर मानव का मन पुलकित हो जाता है या फिर हर्शित हो जाता है मन कल्पना करने लगता है कि दूर कहीं उत्सव की खुशिया मनाई जा रही होंगी इसी प्रकार हमारी जिंदगी है हमें भावी जीवन बहुत ही सरस दिखाई देता है परन्तु जब हम यथार्त मतला सच्चाई के धरातल पर कदम रखते हैं और जीवन से रूबरू होते हैं तब हमें यही जीवन नीरस नजर आने लगता है इसलिए राम चंदर शुकली जी ने कहा है और सही कहा है कि दूर के ढूल सुहावने लगते हैं अर्थाद जिंदगी दूर से ही अच्छी लगती है और जिंदगी के अवस्थाओं में जब हम उतरते जाते हैं तो हमें नीरस लगती है धन्यवा दोस्तों झाल